Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। आज ये आप लोगों की pick a card reading है और आज हम देखेंगे कि क्या channled msgs हैं आपके पर्सन की तरफ से आपके लिए। कुछ ऐसी बातें जो शायद उन्होंने आपसे कभी नहीं कही हैं और वो कहना चाहते हैं, तो आज इस रीडिंग के ज़रिए वो आपसे कहेंगे। तो रिगार्डलेस आप मेल के लिए देख रहे हैं या फीमेल के लिए, सेम जेंडर के लिए भी देख सकते हैं और रिगार्डलेस आपकी क्या सिचुएशन है, आप अगर जानना चाह रहे हैं कि आपके पर्सन आपसे क्या कहना चाहते हैं, उनके दिलो दिमाग में क्या है, तो आप ये रीडिंग देख सकते हैं। इसके अलावा मैं हमेशा ही कहती हूँ कि कार्ड्स पॉसिबिलिटी बताते हैं, आपकी फाइनल डेस्टिनेशन सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है, इसलिए आपने अपने दिल और दिमाग को ओपन रखना है। तो शुरू करते हैं हम आज की रीडिंग। और हाँ, आप सब लोगों का बहुत शुक्रिया, thank you so much आपके प्यार, सपोर्ट और रिस्पेक्ट के लिए। I truly deeply appreciate each one of you and I love you all. शुरू करते हैं अब हम। फर्स्ट ऑप्शन हमारे पास ये बटरफ्लाई है। Second option we have red butterfly and third option this butterfly. तो तीनों में से जो आपका दिल करे आप सेलेक्ट कर लीजिए। टाइम स्टैम्प्स मैंने डिस्क्रिप्शन में दिए हैं, स्किप करके आप देख सकते हैं अपनी रीडिंग। आज आप अगर तीनों यूज़ करना चाह रहे हैं, सेलेक्ट करना चाह रहे हैं, तीनों भी सेलेक्ट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं स्टार्ट करूंगी ऑप्शन नंबर वन से। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर वन यानी कि ये वाली बटरफ्लाई सेलेक्ट की, ये आप लोगों की रीडिंग होगी और हम देखेंगे channled msgs आपके पर्सन की तरफ से, आपके लव इंटरेस्ट की तरफ से, वो आपसे क्या कहना चाहते हैं। सबसे पहले हम ये देखेंगे हीलिंग फैमिली इश्यूज़। तो आप लोगों की सिचुएशन में मुझे लग रहा है कि फैमिली इश्यूज़ हैं जिनको हील करने की ज़रूरत है। चिल्ड्रन, हो सकता है वो आपके बच्चों के बाप हों या आपके बच्चों की माँ हों। Codependency and then we have honeymoon. तो इन कार्ड से मुझे ऐसा लगता है कि वो इस कोडिपेंडेंसी से निकलना चाहते हैं और आज इस रीडिंग के ज़रिए वो आपसे यही कहना चाहते हैं कि ये जो भी कोडिपेंडेंसी है, जो प्रॉब्लम है आप लोगों के दरमियान और जो भी फैमिली इशू है, उसको वो हील करना चाहते हैं और सॉर्ट आउट करना चाहते हैं चीज़ों को, आपकी तरफ आना चाहते हैं। क्लियरली मुझे ये नज़र आ रहा है, लेकिन कुछ फैमिली मैटर्स हैं, इश्यूज़ हैं जो अभी रिजॉल्व नहीं हुए हैं और उन्हीं में वो इस वक्त ख़ुद को स्टक महसूस कर रहे हैं, लेकिन वो आगे बढ़ना चाह रहे हैं और इन इश्यूज़ को रिजॉल्व करना चाह रहे हैं। तो मुझे बहुत ज़्यादा फैमिली इशू की वाइब्स आ रही हैं। आप लोगों की सिचुएशन में कोई फैमिली इशू बन रहा है। um, आप लोग सेपरेशन से गुज़र रहे हैं, मुझे ये भी लग रहा है। और इसके अलावा ऐसा भी हो सकता है कि आपके पर्सन का कोई चाइल्डहुड ट्रॉमा है जिससे वो निकलना चाहते हैं।
या फैमिली इन्वायरमेंट में टॉक्सिसिटी थी या कुछ ऐसा था जो आज भी उनके जहन में है, और ये मुझे मैसेजेस इन कार्ड से आए हैं। अब हम उनकी तरफ से channelled msgs देखेंगे। First we have don't blame yourself. तो वो आपसे कह रहे हैं कि जो भी हुआ उसमें आप अपने आप को ब्लेम मत कीजिए, आपकी कोई गलती नहीं है। I want to come to you but something stops me. Exactly वो आपकी तरफ आना चाहते हैं लेकिन फैमिली इश्यूज़ हैं जिनकी वजह से वो आपकी तरफ नहीं आ पा रहे हैं, और यही वो आपसे कहना चाहते हैं। My ego was more than my love. तो हो सकता है जो कुछ भी आप लोगों के दरमियान हुआ, अगर इन्होंने आपको हर्ट किया, मूव ऑन किया आपसे, तो ईगो सेल्फ में थे और वो मान रहे हैं कि उनकी ईगो उनके प्यार से ज़्यादा थी, इस वजह से उन्होंने आपको हर्ट किया और कुछ फैमिली इश्यूज़ थे जिनको रिजॉल्व करने की उन्हें ज़रूरत थी और वो आपसे दूर गए। I remember everything we had, but आपको याद कर रहे हैं, आपको मिस करते हैं और जो भी टाइम स्पेंड आपके साथ किया, आप के साथ जो भी उनकी मेमोरीज़ हैं वो सब उन्हें याद हैं। I have no idea how to fix things. तो आपके पर्सन थोड़े से स्टक हैं, कंफ्यूज्ड दिखाई दे रहे हैं मुझे आप लोगों की सिचुएशन में, और उनको नहीं समझ आ रही है कि उन्होंने चीज़ों को किस तरह से फिक्स करना है, लेकिन वो करना चाहते हैं। यहाँ पर ये मुझे क्लियरली नज़र आ रहा है कि आपके पर्सन चीज़ों को बेहतर करना चाहते हैं, रिलेशनशिप को बेहतर करना चाहते हैं, लेकिन उन्हें अभी नहीं मालूम है कि किस तरह उन्होंने करना है, किस तरह फॉरवर्ड आना है। I regret not spending time with you. तो उन्हें अफसोस है कि वो आपके साथ ज़्यादा टाइम स्पेंड नहीं कर सके हैं। वो चाहते थे कि आपके साथ और वक्त बिताएं, आपके साथ और मेमोरीज़ बनाएं, लेकिन उन्हें बहुत अफसोस हो रहा है कि वो ऐसा नहीं कर सके हैं। I feel safer in the silence. तो अभी उनको ऐसा लग रहा है कि अगर वो खामोश ही रहें तो बेहतर है। खामोशी में उनको सेफ़ महसूस हो रहा है। उन्हें लगता है कि अभी उनके पास जस्टिफिकेशन नहीं है कोई आपको देने के लिए, क्लैरिफिकेशन नहीं है आपको देने के लिए। मुझे लग रहा है कि आप लोगों का लेस टू नो कॉन्टैक्ट चल रहा है और सेपरेशन चल रही है, और आपके पर्सन अभी इस पोजीशन में नहीं है कि वो आपसे कुछ क्लियरली डिस्कस कर सकें, क्योंकि वो स्टक हैं, उन्हें नहीं पता कि चीज़ों को ठीक कैसे करना है। चीज़ें बहुत ख़राब हैं, मैसी हुई हुई है सूरत हाल इस वक्त उनकी। Seeing you reminds me of things I know deep down and that's not easy to deal with. तो आपको देखकर या आपसे मिलकर कुछ ऐसी चीज़ें उनकी अपनी सरफेस पे आती हैं जिससे वो डील नहीं कर सकते हैं।
चाइल्डहुड ट्रॉमा की मैंने पहले बात की थी और अब ये कार्ड आया है, तो हो सकता है कोई चाइल्डहुड ट्रॉमा सरफेस पे आ जाता हो, कोई उनका इशू हो इमोशन से रिलेटेड जो कि सरफेस पे आता हो आपसे मिल के, क्योंकि ये कनेक्शन इंटेंस होगा, डीप होगा और इससे ये अभी डील नहीं कर सकते हैं, ये आपको बता रहे हैं। You should apologise to me. तो ऐसा भी हो सकता है कि आप लोगों के दरमियान जो लड़ाई हुई उसमें वो आपको कसूरवार समझते हैं या वो समझते हैं कि आपको उनसे अपोलोजाइज़ करना चाहिए। आई थिंक आप मैसेजेस को वैसे लीजिएगा जैसे आपसे रेजोनेट करें। तो वो आपसे ये कह रहे हैं कि आपको उनसे अपोलोजाइज़ करना चाहिए और ज़रूरी नहीं है कि आपकी गलती होगी इस सिचुएशन में। उनको ऐसा लगता है कि आपको उनसे अपोलोजाइज़ करना चाहिए। टोटली आप पर होगा कि आपने क्या करना है और क्या नहीं करना है। लेकिन मुझे लग रहा है कि ये भी उनकी ईगो सेल्फ थी। हो सकता है उस वक्त आपसे इन्होंने ये कहा हो कि आपको मुझसे अपोलोजाइज़ करना चाहिए, आप मेरे साथ ठीक नहीं कर रहे। आप देख लीजिए आपकी सिचुएशन में किस तरह से आ रहा है। I saw you in my dream last night. तो आपको अपने ड्रीम्स में देखते हैं, हो सकता है आपने भी उनको देखा हो, तो आप लोग कनेक्टेड हैं ड्रीम्स के थ्रू, टेलीपैथिकली कनेक्टेड हैं एक दूसरे से। I wish I could change the situation. लेकिन यहाँ पर रिग्रेट बहुत ज़्यादा है। आपके पर्सन दिल से ये चाह रहे हैं कि वो चीज़ों को ठीक कर लें, बेहतर कर लें, लेकिन उन्हें आइडिया नहीं है कि किस तरह से वो कर सकते हैं। Please forgive me. Okay, um, वो आपसे माफ़ी मांग रहे हैं। बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड मुझे आप लोगों की सिचुएशन नज़र आ रही है, क्योंकि एक मैसेज हमारे पास आया जिसमें वो कह रहे हैं कि you should apologise to me, और दूसरा ये आया कि प्लीज़ फॉरगिव मी, और फिर उनको रिग्रेट्स भी हैं। फिर वो आपसे ये भी कह रहे हैं कि आप अपने आप को ब्लेम मत करें। तो थोड़ी सी कंफ्यूज्ड मुझे आप लोगों की सिचुएशन नज़र आ रही है। ग्रुप नंबर वन, मुझे ऐसा लगता है कि पहले उन्हें उन्होंने आपसे कहा कि आपको अपोलोजाइज़ करना चाहिए, आपको गलत नहीं करना चाहिए, आप गलत कर रहे हैं, and now they are realising कि आपकी फ़ॉल्ट नहीं है, आप अपने आप को ब्लेम मत करें, उन्होंने आपके साथ गलत किया, वो ईगो सेल्फ में थे जब उन्होंने आपसे कहा कि आप उनसे माफ़ी मांगें। Now they are asking you for forgiveness. तो वो अब आपसे ये कह रहे हैं कि डोंट ब्लेम योर सेल्फ। तो मुझे ये सिचुएशन आप लोगों की नज़र आ रही है। Would you give me a chance to make things right between us? तो उनको डाउट है कि शायद आप उन्हें अब चांस नहीं देंगे, ये भी डाउट है आपके पर्सन को, और शायद इस वजह से भी वो कंफ्यूज्ड हैं और आगे नहीं आ रहे हैं, स्टेप नहीं ले रहे हैं। I will come back for you, लेकिन वो कह रहे हैं कि वो आएंगे वापस। We have the honeymoon card, और मुझे ऐसा लगता है कि वो ट्रैवल करके आएंगे। आप लोगों का लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप हो सकता है।
I just want you to be happy. वो आपकी खुशी चाहते हैं, वो आपको खुश देखना चाहते हैं। Even though I don't show it, I am sorry for how things went between us. तो जो कुछ भी हुआ आप लोगों के दरमियान, वो बहुत सॉरी हैं, मुझे ये लग रहा है। और वो आपसे ये कह रहे हैं कि चाहे मैंने शोर नहीं किया है, चाहे आपको ऐसा लग रहा है कि मुझे परवाह नहीं है, लेकिन मुझे परवाह है। I really do care and I am sorry. वो चाहते हैं कि चीज़ों को आप लोगों के दरमियान बेहतर कर लें, लेकिन उनके बस में अभी नहीं है। लाइफ मैसअप हुई हुई है इस वक्त, फैमिली इश्यूज़ बहुत ज़्यादा हैं और उनके लिए अभी बहुत मुश्किल हो रहा है चीज़ों को बैलेंस करना, टैकल करना। लेकिन वो चाहते हैं कि वो आपकी तरफ लौट कर आएँ और वो आएंगे। अ, यहाँ पर उन्होंने आपसे ये कहा है कि I will come back for you. Okay, then we have everything is out of control. Exactly जैसे मैंने अभी कहा कि चीज़ें मेस्ड अप हुई हुई हैं, उनकी लाइफ इस वक्त एक मेस है और उसमें से निकलना मुश्किल है और अभी उनको ऐसा लग रहा है कि उनके कंट्रोल में कुछ नहीं है। जो ही वो, अ, चीज़ों को कंट्रोल में कर लेंगे, रिजॉल्व कर लेंगे प्रॉब्लम्स को, जो भी आप लोगों के दरमियान हुआ, मैं उस डिटेल में नहीं जा रही, तो फिर वो आपकी तरफ आएंगे इन सारे इश्यूज़ को रिजॉल्व करने के बाद। टाइम आउट, अगेन, अ, थोड़े से कंफ्यूज्ड हैं कि उनको लगता है कि बहुत देर ना हो चुकी हो, आप मूव ऑन ना कर चुके हों, अगर बहुत अरसा हो गया आप लोगों को रिलेशनशिप ख़त्म किए हुए, तो उनको लगता है कि शायद आप मूव ऑन ना कर चुके हों, टाइम ख़त्म हो गया है, मैं लेट हो गया हूँ या हो गई हूँ, तो ये डाउट्स भी उनके दिल में आ रहे हैं। I can't give you false hope. तो मुझे लगता है कि उस वक्त भी इन्होंने आपसे ये कहा होगा कि मैंने आपको कोई झूठी उम्मीद नहीं दिलानी है। अगर उन्होंने आपकी तरफ आना है तो ऑथेंटिसिटी के साथ आना है और ये बात उनको पता है और इसी वजह से वो अभी आगे नहीं आ रहे हैं, क्योंकि उनको पता है कि वो अभी इस स्टेज पर आपको क्लैरिटी नहीं दे पाएंगे, आपको क्लैरिफिकेशन नहीं दे पाएंगे या आपसे इमोशनली अटैच नहीं हो पाएंगे। कुछ ऐसी कोडिपेंडेंसी है उनकी ज़िंदगी में कि वो अभी आपको कमिटमेंट नहीं दे पा रहे हैं और यही सारी चीज़ें उनके दिमाग में इस वक्त चल रही हैं और वो ये समझ रहे हैं कि शायद टाइम बहुत हो जाएगा, लेट हो जाएंगे, इसलिए वो आपको अभी कोई होप नहीं दे रहे हैं। लेकिन जब ये आएंगे ऑथेंटिसिटी के साथ आएंगे, जब चीज़ें कंट्रोल में होंगी इनके। लव इज़ नॉट इनफ. तो इनमें से कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि शायद प्यार काफ़ी नहीं है और वो आपसे ये कह रहे हैं कि प्यार काफ़ी नहीं है। प्यार के साथ रिस्पेक्ट भी होनी चाहिए, प्यार के साथ कमिटमेंट होनी चाहिए, प्यार के साथ फाइनेंसेस होने चाहिए। वो उनकी थिंकिंग कुछ इस तरह की है और वो ये सारी बातें इस वक्त सोच रहे हैं और आपसे कह रहे हैं। हो सकता है आपसे पहले भी कहा हो कि प्यार से पेट नहीं भरता है। I think आप में से किसी को उन्होंने ये ज़रूर कहा होगा। एवरीथिंग विल बी ओके, लेकिन साथ ही वो ये भी कह रहे हैं कि सब कुछ ठीक हो जाएगा, आप परेशान मत हों, आप अपने आप को ब्लेम मत करें। You are special, exactly, आप स्पेशल हैं, आपसे उनको प्यार है, आपके लिए फीलिंग्स हैं, आपके साथ एक सिग्निफिकेंट बॉन्ड, एक कनेक्शन है उनका।
I am waiting for your call. तो हो सकता है कि अभी भी थोड़े से ईगो सेल्फ में हैं और वो चाहते हैं कि आप उन्हें अप्रोच कर लें, क्योंकि उनके लिए अप्रोच करना मुश्किल हो रहा है। वो चाहते हैं कि आप उन्हें अप्रोच कर लें। I know now what I have lost. उन्हें पता चल गया है अब जो उन्होंने खोया है आपकी शक्ल में। अगर आपका रिलेशनशिप ख़त्म हो चुका है तो उन्हें अब रियलाइज़ हो रहा है कि उन्होंने क्या खोया है। उन्हें बहुत अफसोस है इस बात का, रिग्रेट है कि आपके साथ उन्होंने टाइम स्पेंड नहीं किया है। इट्स नॉट ओवर येट, लेकिन फिर भी उनका दिल ये कह रहा है और आपसे वो कह रहे हैं कि सब कुछ ख़त्म नहीं हुआ है। I will come back for you, मुझे आना है वापस, मुझे आपकी ज़िंदगी में एक और चांस चाहिए है। मुझे ये इंसान बहुत डेस्परेट नज़र आ रहे हैं आपके लिए, ऑब्सेस्ड नज़र आ रहे हैं। इनको रियलाइज़ हो गई है आपकी अहमियत, आपकी कीमत, आप कितने खूबसूरत हैं, आप कितने इम्पॉर्टेंट हैं और कितने स्पेशल हैं इनके लिए। ये बात इनको रियलाइज़ हो गई है, लेकिन मुझे लगता है कुछ लोगों के लिए बहुत देर हो चुकी है। हो सकता है आप में से कुछ लोग मूव ऑन कर चुके हों और जिन्होंने नहीं किया है उनके लिए गुड न्यूज़ है कि ये शख्स आपकी ज़िंदगी में वापस आना चाहते हैं। लेकिन ये टोटली आप पर होगा कि इन्हों इनको आपने अलाउ करना है या नहीं, इनको एक और चांस आपने देना है या नहीं। लेट गो ऑफ रिजेंटमेंट, तो कोई भी अफसोस, दुख, एंगर, पेन कुछ भी है, let go of that emotion. आपसे वो ये कह रहे हैं, कोई भी परेशानी, कोई भी तकलीफ़, कोई भी दुख, कोई uh, uh, क्या उसे कह सकते हैं, uh, कोई भी पछतावा अगर आपको इस सारी सिचुएशन से रिलेटेड है तो उसे निकाल दें अपने दिल से। मुझे सिर्फ लविंग एनर्जी भेजें। वो इस वक्त ये चाहते हैं कि नो मैटर व्हाट आप लोगों के दरमियान क्या हुआ, क्या चल रहा है, वो चाहते हैं कि आप उनसे कभी नफ़रत ना करें। वो आपका प्यार चाहते हैं हमेशा और वो हमेशा आपसे जुड़े रहना चाहते हैं। वो आपका टाइम चाहते हैं थोड़ा सा, और वो चाहते हैं कि आप उनका इंतज़ार करें। अम, वो चाहते हैं कि आप उनको माफ़ कर दें और उनको एक और चांस ज़रूर दें, पेशेंटली उनका इंतज़ार करें, क्योंकि उन्हें बहुत दुख हो रहा है और तकलीफ़ हो रही है कि उन्होंने आपको खोया है। वो आपको खोना नहीं चाहते हैं, मुझे ये क्लियरली नज़र आ रहा है। तो ये आप लोगों के channelled messages थे ग्रुप नंबर वन। कुछ भी रेजोनेट किया, पसंद आया आप लोगों को, मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर टू यानी कि ये वाली बटरफ्लाई सेलेक्ट की थी, ये आप लोगों की रीडिंग होगी और हम देखेंगे कि आपके पर्सन की तरफ से क्या channelled messages हैं आप लोगों के लिए। सबसे पहले हम ऑरेकल्स देखेंगे। We have wedding, getting to know each other, attraction, stay optimistic about your love life.
सबसे पहला मैसेज ऑफ कोर्स मुझे ऐसे लगता है कि आपके पर्सन आपसे शादी करना चाहते हैं, पैशनेट हैं, आपके बारे में बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन महसूस कर रहे हैं। आप में से कुछ लोगों के लिए मुझे ये लगता है कि आपका रिलेशनशिप शायद स्टार्ट नहीं हुआ है। ये बहुत स्पेसिफिक मैसेज एक मुझे आया है जिसके लिए आपके पर्सन आपसे ये कहते हैं कि अगर शादी करनी है तो हमें थोड़ा सा एक दूसरे को और जानना होगा। अगर मुझे आपसे शादी करनी है तो मुझे और जानना है आपके बारे में, मैंने देखना है कि हमारी कंपैटिबिलिटी होती है या नहीं होती है। और ये ऑप्टिमिस्टिक रहना चाहते हैं अपनी लव लाइफ के बारे में, अट्रैक्शन महसूस करते हैं, लेकिन ये जानना चाह रहे हैं, अपनी फीलिंग्स में झांकना चाह रहे हैं कि क्या ये प्यार से प्यार है या ये अट्रैक्शन है सिर्फ, क्या ये अट्रैक्शन से कुछ ज़्यादा है। अ, इनको थोड़ा सा अपना माइंड मेकअप करने में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है आपके पार्टनर को, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि ये आपके साथ रिलेशनशिप में जाना चाहते हैं। इनकी ये ख्वाहिश है कि आपके साथ इनका रिलेशनशिप बने। आप में से कुछ लोग मुझे लगता है ऑलरेडी इनके साथ शादीशुदा हैं, मैरिड हैं और सेपरेशन हुई है आप लोगों की, या शादी के बाद एकदम आपको लगा कि ये इंसान बदल गए हैं और ये वो इंसान है ही नहीं जिनसे आपने प्यार किया था, जिनकी तरफ आपको अट्रैक्शन थी। कुछ लोग इन्हें अट्रैक्ट करना चाह रहे हैं, कुछ लोग लॉ ऑफ अट्रैक्शन यूज़ कर रहे हैं, इस शादी को, इस वेडिंग को अपनी ज़िंदगी में अट्रैक्ट कर रहे हैं, मैनिफेस्ट करना चाहते हैं। तो आपको ये कहा जा रहा है कि स्टे ऑप्टिमिस्टिक। तो ये डिफरेंट मैसेजेस मुझे आप लोगों के लिए आए हैं। अब हम channelled msgs देखेंगे और फिर क्लियर हो जाएगी सिचुएशन थोड़ी सी और। कैन यू फॉरगिव मी? हो सकता है ये आपकी ऑफ़र को एक दफ़ा ठुकरा चुके हैं और इन्हें अफसोस है उस बात का और ये आपसे माफ़ी मांग रहे हैं कि I am sorry, can you forgive me, it's hard for me to open up. तो इनमें से कुछ लोगों के लिए मुझे लगता है कि शायद एक्सप्रेस करना एक प्रॉब्लम है, एक्सप्रेसिव ना हो ये ज़्यादा। I don't want to waste your time, और ये आपसे कह रहे हैं कि ये आपका टाइम वेस्ट नहीं करना चाहते क्योंकि इनके लिए ओपन अप होना बहुत मुश्किल है। हो सकता है आप बहुत मुसलसल एफर्ट डाल रहे हो इस रिलेशनशिप में और उन्हें अच्छा ना लगता हो क्योंकि वो आपको सही से रिस्पॉन्ड नहीं कर रहे और वो ऐसे ही हैं, वो जानबूझकर आपके साथ इस तरह नहीं कर रहे हैं। This is how they are. और वो आपसे ये कह रहे हैं कि इसको पर्सनल मत लीजिए, अ, मेरे लिए ओपन अप होना मुश्किल है। ये कोई पास्ट पेन हो सकती है, पास्ट रिलेशनशिप की वजह से हो सकता है कि वो ओपन अप ना होना चाहते हों। I can't replace you with anything, तो ये बात वो बिल्कुल मान रहे हैं कि आपको वो किसी और से या किसी चीज़ से रिप्लेस नहीं कर सकते हैं। जो आपकी जगह उनके दिल में है, जो आपकी जगह उनकी ज़िंदगी में है, वो कोई और नहीं ले सकता है। I can't ignore the signs I am receiving any longer, तो उन्हें साइंस मिल रहे हैं, उन्हें महसूस हो रहा है आपकी तरफ एक पुल और वो इग्नोर नहीं कर रहे हैं। I know you are right but I need to come to my own conclusions. उनको पता है कि आप सही कह रहे हैं लेकिन उन्हें कुछ अपने कंक्लूजन्स पर आना है, ख़ुद से चीज़ों को समझना है और ख़ुद से आगे बढ़ना है।
You deserve better, try to move on. हो सकता है उन्होंने आपसे ये कहा डायरेक्टली कि आप मूव ऑन करने की कोशिश करें, या हो सकता है कि वो आपसे ये कहना चाहते हों लेकिन ना कह पाते हों कि आपको बुरा लगेगा, लेकिन वो ये समझते हैं कि आप बेहतर से बेहतर इंसान को डिज़र्व करते हैं क्योंकि वो आपको इमोशनल अटैचमेंट नहीं दे पा रहे हैं, वो एक्सप्रेसिव नहीं है जैसा कि आप चाहते हैं कि वो एक्सप्रेसिव हों। उन्हें नहीं पता कि कितना वक्त लगेगा उन्हें ओपन अप होने में और वो आपका टाइम ज़ाया नहीं करना चाहते हैं। I just got caught up in the moment. तो हो सकता है कि आम, कोई मोमेंट ऐसा आप लोगों के दरमियान गुजरा जहाँ पर उन्होंने भी आपसे अट्रैक्शन महसूस की और बहुत ज़्यादा आपके आपसे इंटीमेट होना चाहा या आप थोड़ा सा हुए भी, और वो ये कह रहे हैं कि वो सिर्फ उस मोमेंट की एक फीलिंग थी जो कि हमारे पास अट्रैक्शन का भी कार्ड आया, इसके साथ भी जा रहा है, आ, और वो इस वजह से भी आपसे माफ़ी मांगना चाहते हैं। उन्हें अगर वो इंटीमेट थोड़ा सा भी आपके साथ हुए, जिस भी तरीके से हुए, उनको नहीं होना चाहिए था उस मोमेंट में, और शायद उसी मोमेंट ने आपके दिल में और ज़्यादा उनके लिए मोहब्बत और प्यार पैदा किया। तो ये भी एक बहुत स्पेसिफिक मैसेज आया है और आप देख लें आपसे क्या रेजोनेट हो रहा है। ज़बरदस्ती आपने फिट नहीं करना। ये बहुत स्पेसिफिक मैसेज आया है कि किसी के साथ वो इंटीमेट हुए थोड़े से और उन्होंने ये कहा कि I just got caught up in the moment, मेरा कुछ उससे ज़्यादा मतलब नहीं था। वो उस मोमेंट में उनको ऐसी फीलिंग आई कि उन, उनका दिल किया इंटीमेट होने का और वो हो गए। I am stuck right now, तो वो स्टक हैं अभी, कोई एक्शन नहीं ले पा रहे हैं। आई मिस यू, रिगार्डलेस जो भी सिचुएशन है, मिस वो आपको कर रहे हैं। आई वांट दिस यूनियन, ये हमारे पास एक और क्लियर मैसेज आ गया और नंबर अलेवन है। ये आपके ट्विन फ्लेम हो सकते हैं, बहुत ट्विन फ्लेम वाइब्स आ रही हैं मुझे इस रीडिंग से, बहुत आप लोगों का सोल लेवल पर कनेक्शन हो सकता है। और ये टाइम आपके पार्टनर की अवेकनिंग का चल रहा है, उन्हें रियलाइजेशंस हो रही हैं और मुझे लगता है कि वो अट्रैक्शन, वो सब कुछ उन्होंने पहले महसूस किया था, लेकिन उन्हें ये नहीं पता था कि ये इतना इंटेंस होने वाला है और आपकी तरफ एक पुल महसूस करने वाले हैं जो वो अब महसूस करना शुरू हो गए हैं। And now they are missing you, और उनको ये यूनियन चाहिए है, लेकिन उन्हें नहीं पता कि ये यूनियन कैसे होगी। लेकिन वो जो साइंस उनको मिल रहे हैं यूनिवर्स की तरफ से, और हर साइन आपकी तरफ इशारा कर रहा है और उन्हें बता रहा है कि आ, उन्हें आपकी तरफ आना चाहिए, वो इन साइंस को अब इग्नोर नहीं कर पा रहे हैं। वी आर टू डिफरेंट, हो सकता है ये उन्होंने आपसे कहा हो कि आप दोनों बहुत डिफरेंट हैं, आप बहुत ज़्यादा इमोशन से अटैच हैं और वो इमोशन से भागते हैं। ये एक बात हो सकती है कि वो ओपन अप नहीं हो सकते, आप फुली ओपन हैं और आप अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस करते हैं, छुपाते नहीं हैं, दिल में नहीं दबाते हैं, और आपके बिल्कुल ऑपोजिट वो हैं। तो उनके लिए थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो रहा है आपके लेवल के ऊपर आना या बिल्कुल सेम फ्रीक्वेंसी पर आना। I got my karma. तो अगर इन्होंने आपके साथ कुछ बुरा किया है तो रिटर्न इनको वही मिला है और यही इनका कारमा है और ये आपसे कह रहे हैं कि I got my karma. अगर आपको छोड़कर इन्होंने किसी और से शादी भी कर ली है, अब बहुत बुरी सिचुएशन है और बहुत दुख हो रहा है इन्हें, इन्हें अफसोस हो रहा है कि जो डिसीजन इन्होंने पहले लिया था वो इन्हें नहीं लेना चाहिए था और यही इनका कारमा था आपको हर्ट करने का। And now they are accepting this and they are missing you now और आपके साथ यूनियन चाहिए अब। I know I made a huge mistake. Exactly उन्हें रियलाइज़ हो रहा है उन्होंने बहुत बड़ी मिस्टेक की है, उन्होंने गलती की है आपको छोड़कर, उन्होंने गलत चॉइस ली उस वक्त ज़िंदगी में जब उन्हें आपका साथ देना चाहिए था, उन्होंने किसी और को चूज़ कर लिया या व्हाटएवर जो भी हुआ आप लोगों के दरमियान, वो एक चॉइस ही थी। आपको छोड़ना एक चॉइस ही थी, इन्होंने आपको छोड़कर कुछ और ही किया ना, अपनी एनर्जी किसी और चीज़ में डाली और इन्हें आज अफसोस हो रहा है इस बात का कि आपको छोड़कर जिस चीज़ के पीछे ये भागे कोई फ़ायदा नहीं हुआ इन्हें उसका। I need to go my own way for a while. ये उन्होंने आपसे पहले भी कहा, I will do anything to make you smile, you have got the prettiest smile on earth. तो आपकी स्माइल इनको बहुत पसंद है, मे बी आपकी स्माइल बहुत अच्छी हो और ये आपको खुश देखना चाहते हैं रिगार्डलेस। आपसे इनको कोई आ, गिला नहीं है, आपने कुछ गलत नहीं किया, आपने हमेशा अच्छा ही किया है इनके लिए और यही वजह है कि आज वो आपको मिस कर रहे हैं, इंटेंस आपकी तरफ एक पुल महसूस कर रहे हैं और उन्हें यूनियन चाहिए आपके साथ रिगार्डलेस आपकी जो भी सिचुएशन है। अगर वो किसी और से शादी कर चुके हैं, बहुत से लोग कहते हैं कि उनकी अब शादी हो चुकी है, अब क्या होगा, लेकिन बहुत से लोग ये भी कहते हैं, बड़े ऑप्टिमिस्टिक हैं कि अगर वो आपकी किस्मत में हैं तो वो शादी ख़त्म हो जाएगी और वो आपके पास आ जाएंगे, क्योंकि पहला प्यार तो आपने और उन्होंने आपसे किया था, वो तीसरा इंसान तो बाद में आया था और हो सकता है कि वो तीसरा इंसान कोई लेसन देने के लिए आया, वो तीसरा इंसान उनकी ज़िंदगी में आया ही इसलिए ताकि वो लर्न करें आपकी इम्पोर्टेंस, ताकि वो सीखें, लेसन लें, उनको पता चले कि आपका और उनका कनेक्शन कितना सिग्निफिकेंट था और वो वापस आएँ आपकी तरफ। और ये टोटली आप पर होगा कि आपने इन्हें दोबारा एक्सेप्ट करना है या नहीं। लेकिन आपके पार्टनर को ये सारी चीज़ें अब रियलाइज़ होना शुरू हो गई हैं कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी में सही चॉइसेस नहीं ली, सही टाइम पर सही चॉइस हर बंदा नहीं ले सकता है और उन्होंने जो किया उसका रिटर्न उनको मिल रहा है। कारमा, अब वो अपना कारमा फेस कर रहे हैं। Life is a mess right now. Exactly, life is a mess right now. अगर कोई थर्ड पार्टी यहाँ पर है तो मेस है इस वक्त सब कुछ।
I want to reach out, exactly वो आपसे बात करना चाह रहे हैं। Can you give me another chance? Exactly यहाँ पर एक और चांस की बात हो रही है। It's not your fault, मैंने अभी आपसे यही कहा था, आपकी कोई फॉल्ट नहीं इस सारी सिचुएशन में, आपने कुछ नहीं किया, आपने अच्छा ही किया हमेशा। और वो अब एक और चांस मांगते हैं, चाहे थर्ड पार्टी में हैं, किसी और से शादी कर ली, आज भी अफसोस है, आज भी रिग्रेट अपनी जगह पर है, आज भी उनके दिल को तकलीफ़ हो रही है कि उन्होंने ये क्या किया है। I am so in love with you. Exactly, they are in love with you. I have been thinking about you lately. बहुत दिनों से हैवीली आपके बारे में सोच रहे हैं। I miss you, ये दूसरी दफ़ा आ गया है और बहुत मिस कर रहे हैं आपको, ये क्लियर हो गया है यहाँ पर। I need more time, उन्हें थोड़ा सा टाइम और चाहिए। Will you accept me, क्या आप मुझे एक्सेप्ट करेंगे? ये उन्होंने क्वेश्चन किया है, क्योंकि हो सकता है कि बहुत देर हो चुकी हो, हो सकता है कि वो ये सोचते हों कि उनकी अब शादी हो गई है और ये शादी ख़त्म करके वो जब आपकी तरफ आएंगे तो क्या आप उन्हें एक्सेप्ट करेंगे जो वो हैं उसके लिए? क्या आप उन्हें अपनाएंगे एक शादी करने के बाद? बहुत से और क्वेश्चंस उनके दिल में आ रहे हैं। बहुत देर तो नहीं हो चुकी? क्या आप किसी और में इंटरेस्टेड तो नहीं हो गए? क्या आपने गिव अप कर दिया है फाइनली? क्या आप अब वाकई किसी और के साथ अपनी लाइफ बनाना चाह रहे हैं? क्या आप एक्सेप्ट करेंगे मुझे? ये उनका क्वेश्चन है आपके लिए। So many songs remind me of you. Exactly, पहले ही ये हमारे पास कार्ड आया था, I can't ignore the signs I am receiving any longer. तो बहुत से गाने ऐसे हो सकते हैं जो आपने और उन्होंने मिल के सुने हों और जब वो प्ले होते हों, अचानक रेडियो पर प्ले हो गया हो, या उन्होंने अपनी म्यूज़िक लाइब्रेरी देखी हो और उसमें वो गाना आ गया हो और फिर आपकी याद फ़ौरन से उनके दिमाग में चल रही हो। तो बहुत सारे साइंस हैं जो आपकी तरफ इशारा कर रहे हैं, बहुत सी चीज़ें हैं जो आपकी तरफ इशारा कर रही हैं और वो नहीं इग्नोर कर पा रहे हैं। बहुत मिस कर रहे हैं आपको, उन्हें नहीं पता कि उन्हें क्या करना है, क्या करना चाहिए। They want to reach out, वो आपसे बात करना चाहते हैं। हो सकता है आपसे बात करके दिल हल्का हो जाए। They are so in love with you. Wow, beautiful messages और काफ़ी सिमिलर थे पाइल वन से। अगर आप चाहें तो पाइल वन भी देख सकते हैं। तो ये आप लोगों की रीडिंग थी ग्रुप नंबर टू। कुछ भी रेजोनेट किया, पसंद आया आप लोगों को, मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर थ्री यानी कि ये वाली बटरफ्लाई सेलेक्ट की थी, ये आप लोगों की रीडिंग होगी और हम देखेंगे कि क्या channelled msgs हैं आपके पर्सन की तरफ से। सबसे पहले हम ऑरेकल्स देखेंगे। सारी कैंडल्स मेरी बुझ चुकी हैं, I am so sorry. By the way ये मेरी हैंडमेड कैंडल्स हैं और मैंने ट्राई किया था कि कुछ डिफरेंट करूं, तो मैं इसे दोबारा भी ट्राई करूंगी ताकि ये सही तरह से चल सके। We have playfulness, trust, Romantic feelings, let go of control issues. तो मुझे ऐसा लग रहा है क्लियर है हमारे पास स्टोरी। आपके पर्सन आपके लिए बहुत अट्रैक्शन महसूस करते हैं, they love you, they have feelings for you, they just want you to trust in this relationship. वो चाहते हैं कि आप उनमें भी ट्रस्ट करें, उन पर बिलीव करें जो वो कहते हैं, और वो चाहते हैं कि आप उन्हें बहुत ज़्यादा टेक्स्ट मैसेजेस, कॉल्स, रिपोर्ट ना मांगें उनसे। वो चाहते हैं कि आप सिचुएशंस को कंट्रोल ना करें, let go of control issues. अगर किसी के भी यहाँ पर हैं तो उन्हें लेट गो कर देना चाहिए, ट्रस्ट करना चाहिए फुली, और फिर देखें कि क्या होता है। आ, आपके पार्टनर आपके साथ एक रोमांटिक टाइम स्पेंड करना चाह रहे हैं, आपको डेट पर लेकर जाना चाह रहे हैं, आपके साथ डिनर करना चाह रहे हैं, आपके साथ दिल की कुछ बातें करना चाह रहे हैं, और वो चाहते हैं कि आप ट्रस्ट करें, उन पर कम्प्लीटली ट्रस्ट करें, अंधा यकीन करें। अब ये टोटली आप पर है कि आपने यकीन करना है या नहीं। हो सकता है आपने ऑलरेडी इन पर यकीन किया हो और आपको धोखा मिला हो। This is very specific. लेकिन जो मुझे इन कार्ड्स में से नज़र आ रहा है वो ये नज़र आ रहा है कि आपके पर्सन चाह रहे हैं कि थोड़ा सा ट्रस्ट आप उन पर और करें, लेट गो कर दें। कोई भी कंट्रोल इशू है, आ, कोई भी आ, परेशानी है, आ, कोई भी इशू है आपका आपके पर्सन से रिलेटेड, लेट गो। वो ये चाहते हैं, वो चाहते हैं कि आप कम्प्लीटली ख़ुद को उनके हवाले कर दें। यस, ये वो लाइन थी जो मैं बहुत सोच रही थी। वो चाहते हैं कि आप सरेंडर कर दें ख़ुद को उनके लिए। वो चाहते हैं कि बस रुक जाइए आप, उनको करने दीजिए जो वो कर रहे हैं। Just just wait, just wait and watch कि वो क्या करते हैं। उन पर पाबंदी ना लगाएं, उन पर सख्ती ना करें, उनसे रिपोर्ट ना मांगें, बस देखें कि वो क्या करते हैं, ट्रस्ट करें। ओके, अब ये टोटली आप पर होगा कि आपने करना है या नहीं। और मुझे बहुत ज़्यादा ये वाइब्स आ रही हैं कि आपके पर्सन बहुत रोमांटिक हैं। ग्रुप नंबर थ्री, आपके पर्सन बहुत रोमांटिक हैं और बहुत रोमांटिकली सोच रहे हैं आपके बारे में, आपके साथ एक romantic time, intimate time spend करना चाह रहे हैं। एक तो मुझे पहली वाइब ये आ गई है। Life is not easy without you, channelled message उनकी तरफ से। अगर आपकी सेपरेशन चल रही है, ट्रस्ट इशू की वजह से कुछ हुआ, डिसेप्शन थी, अगर यहाँ पर कोई आपकी अलहदगी हुई, जो भी हो रहा है इस वक्त, वो ये कह रहे हैं कि आपके बिना ज़िंदगी आसान नहीं है। अगर आप लोग एक साथ भी हैं इस वक्त, हैप्पीली हैं, तो वो ये कह रहे हैं कि आपके बिना ज़िंदगी बहुत मुश्किल होगी। I don't know, अगर आप नहीं होंगे तो मेरा क्या होगा। ये उनकी फीलिंग है इस वक्त। एम आई गुड इनफ? कभी कभी वो ये शक करते हैं अपने ऊपर कि क्या वो आपके काबिल हैं या नहीं। एम आई गुड इनफ? क्या मैं आपके स्टैंडर्ड्स के मुताबिक हूँ, आपके लेवल के मुताबिक हूँ?
तो बहुत से सवालात आते हैं उनको, उनके जहन में। Would you give me another chance? आपसे एक और चांस मांग रहे हैं। I know it's my fault. उनको पता है ये उनकी गलती है, जो भी हुआ है आप लोगों के दरमियान ये उनकी गलती है और वो ये मान रहे हैं जो भी हुआ आप लोगों के दरमियान, हम उसकी डिटेल में नहीं जा रहे हैं। I am trying to learn and grow from this separation. अगर आप लोग सेपरेशन से गुजर रहे हैं आ, तो वो कोशिश कर रहे हैं कि इससे लेसन लें और वो चाह रहे हैं कि नेक्स्ट टाइम जब वो आपकी लाइफ में आएंगे, जब आप दोबारा से उन्हें चांस देंगे तो वो चाहेंगे कि आप उन पर थोड़ा सा ट्रस्ट और करें और वो ग्रो करके आपकी तरफ आएंगे। वो पुरानी मिस्टेक्स को दोबारा रिपीट नहीं करना चाह रहे हैं जब वो दोबारा आएंगे। I feel badly for the way that I treated you, you didn't deserve that. जिस तरह से उन्होंने पहले आपको ट्रीट किया उन्हें बहुत बैड फील हो रहा है, उसके लिए बहुत बुरा फील हो रहा है और वो चाह रहे हैं कि काश रिवर्स कर लें। रिवर्स नहीं कर पाएंगे लेकिन उन्हें बड़ा बैड फील हो रहा है। किसी न किसी तरह मिटा दें उस याद को, उस आ, लड़ाई को, उन वर्ड्स को मिटा दें जो उन्होंने कहे या जो उन्होंने किया आपके साथ, जिस तरह भी आपको ट्रीट किया बैडली, उन्हें बड़ा बुरा फील हो रहा है इस बारे में। I want to be more authentic, I am no longer afraid. तो वो बिल्कुल जैसे मैंने पहले कहा कि वो ग्रो करके आपकी तरफ आएंगे, पुरानी मिस्टेक्स नहीं रिपीट करना चाहते हैं, ऑथेंटिसिटी के साथ आना चाहते हैं, सॉलिड ऑफर लेकर आना चाहते हैं, स्टेबिलिटी लेकर आना चाहते हैं, ग्राउंडेड एनर्जी में आना चाहते हैं। वो नहीं चाहते कि दोबारा से वही चीज़ें, वही साइकिल रिपीट हो जो पहले हुआ और उन्हें पता है कि ये टोटली उनकी गलती है जो भी हुआ है आप लोगों के दरमियान। I just wasn't ready for you and I am not sure if I'll ever be. तो एक तो कमिटमेंट इशू मुझे लग रहा है कि इनका है, ये चाहते हैं कि फ़िलहाल go with the flow, let go of control issues, मत सोचें कमिटमेंट के बारे में, प्लेफुल एनर्जी को रिवाइव करें, प्लेफुल रहें मेरे साथ। आपके पर्सन ये चाह रहे हैं, थोड़े से फ्लर्ट लग रहे हैं, आई एम सॉरी, लेकिन जो मुझे नज़र आ रहा है मैं वो आप लोगों को बताऊंगी। थोड़े से मुझे फ्लर्ट लग रहे हैं, अभी कमिटमेंट में नहीं जाना चाह रहे, जिम्मेदारी नहीं लेना चाह रहे आपके पार्टनर। अब ये टोटली आप पर है कि आपने क्या करना है इनके लिए, या इनके साथ आपने आगे बढ़ना है या नहीं बढ़ना है। लेकिन मुझे थोड़ी सी फ्लर्ट एनर्जी यहाँ पर नज़र आ रही है और वो चाहते हैं कि अभी आप लोग सिर्फ डेटिंग तक रहें, प्लेफुल एनर्जी और बस भूल जाएं कमिटमेंट को और हर चीज़ को, बस इंजॉय करें, लिव इन द मोमेंट। आपके पर्सन ये चाह रहे हैं कि आप मोमेंट को एंजॉय करें, जो टाइम गुजर रहा है, जो रोमांटिक फीलिंग्स हैं, रोमांटिक टाइम है, उसको एंजॉय करें, भूल जाएं कि आगे क्या होना है फ्यूचर में। वो अभी रेडी नहीं है कमिटमेंट के लिए, ये क्लियर हो गया है यहाँ पर।
I want to rush in but don't know how. तो आना चाहते हैं, कम्प्लीटली आपकी तरफ आना चाहते हैं, लेकिन उन्हें समझ नहीं आ रहा कि किस तरह आए, क्योंकि आप एक प्योर सोल हैं, आप एक प्योर इंसान हैं, आपकी फीलिंग्स प्योर हैं, इनोसेंट हैं और आप डिज़र्व नहीं करते हैं कि कोई आपकी फीलिंग्स के साथ खेले। आपको ऑथेंटिसिटी चाहिए और लेस के लिए कभी भी मत सेटल होइएगा। ग्रुप नंबर थ्री जो मुझे नज़र आ रहा है, अगर ये इंसान रोमांटिक बातें करेंगे, आपको डेट पर लेकर जाएंगे, playful energy, light hearted energy आप लोग शेयर करेंगे, इसका ये मतलब नहीं है कि उस एनर्जी में आप बहकर ऑथेंटिसिटी को छोड़ दें, कमिटमेंट को छोड़ दें, ऐसा नहीं हो सकता और आप ये डिज़र्व नहीं करते हैं। वैसे तो मैं हमेशा ये कह रही हूँ, बार बार अभी भी कह रही हूँ कि टोटली आप पर है आपने क्या करना है, ये आपकी लाइफ का डिसीजन है, लेकिन जो मुझे इन कार्ड्स में नज़र आ रहा है और अगर किसी इंसान के दिल में मेरी ये बात जा रही है तो आई आई थिंक कि आप लोग समझ रहे होंगे, you are understanding what I am saying, कि किसी को भी अपना गलत इस्तेमाल ना करने दें, um, किसी के भी हाथ का खिलौना ना बने। यस, आपको लेस uh, के लिए सेटल डाउन नहीं होना है, आपको ऑथेंटिसिटी चाहिए और आप डिज़र्व करते हैं ऑथेंटिसिटी, आप फुल कमिटमेंट डिज़र्व करते हैं, आप डिज़र्व करते हैं कि आपको जितनी इन्फिनिट वर्ल्ड में मोहब्बत मिल रही है, जितना आप टेलीपैथिकली किसी से कनेक्टेड हैं और प्यार मिल रहा है, थ्री डी में भी आपको उतना ही प्यार मिले, आप ये डिज़र्व करते हैं। हर लेवल पर आपका पार्टनर आपके साथ कनेक्ट होना चाहिए और अगर कोई नहीं कनेक्ट हो रहा then let them go. Yes, और अपनी एनर्जी को प्रोटेक्ट करें और ग्रो करें, ज़्यादा से ज़्यादा लर्न करें सिचुएशन से। Okay, you are my everything. Hmm, interesting, आप उनका सब कुछ हैं और अब ये देखिए, I love you, they love you, yes. I feel alone, तो आपके बिना ज़िंदगी आसान नहीं है। दे फील अलोन, लेकिन उन्हें ये समझना होगा इस सेपरेशन से कि उन्हें अब फ्लर्ट की एनर्जी से बाहर आना होगा, उन्हें अब जिम्मेदारी लेना होगी अपने एक्शंस की, उन्हें अब जिम्मेदारी लेना होगी आपकी, उन्हें जिम्मेदारी लेना होगी इस कनेक्शन की। I feel a special bond with you that I have never felt before. तो आपके साथ स्पेशल बॉन्ड है एग्जैक्टली, इसमें कोई शक नहीं है। My family is important to me, it's hard for me to balance things between you and my family. तो इनके लिए इनकी फैमिली बहुत इंपॉर्टेंट है। Songs are speaking to me, okay. I wish I had told you how much you really meant to me. Hmm, हो सकता है इन्होंने पहले आपसे शेयर ना किया हो।
कि आपकी कितनी इम्पोर्टेंस है इनके दिल में। लेकिन अब ये आपसे शेयर करना चाहते हैं और सबसे अच्छी बात यह है कि ये भी चाहते हैं कि आप फ्लर्ट एनर्जी से ज़रा बाहर आएँ। आपको ये चाहिए कि आप हेल्दी बाउंड्रीज़ लगा दें ताकि आपके पर्सन को ज़रा और हेल्प मिले ग्रो करने की। जब आप हेल्दी बाउंड्रीज़ लगाएंगे तो आपके लिए भी अच्छा है, आपको कमिटमेंट जल्दी मिलेगी और आपके पार्टनर भी जल्दी ग्रो करेंगे, लर्न करेंगे। अगर वो वाकई ही आपसे प्यार करते हैं, अगर वो वाकई ही आप में इंटरेस्टेड हैं और आपके साथ एक स्पेशल बॉन्ड महसूस करते हैं, तो उन्हें ये रियलाइज़ होगा कि उन्हें आपके लिए ऑथेंटिसिटी के साथ आना है और आपको कमिटमेंट देनी है, आपसे कमिटेड रहना है। अम, क्योंकि कमिटमेंट का ये मतलब नहीं कि कमिटमेंट कर ली और उसके बाद फिर से वही सारी चीज़ें, फिर से वही फ्लर्ट एनर्जी बाहर कुछ करने लग गए। नो, आपसे कमिटेड रहना है। तो ये सारी चीज़ें उन्हें लर्न करने का आप मौका दीजिए, हेल्दी बाउंड्रीज लगा दीजिए। I miss you so much that it hurts. Okay, तो ये आपको मिस बहुत कर रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं है। I can't face you right now, आपको फेस नहीं करना चाह रहे अभी और नहीं कर सकते हैं क्योंकि उन्हें पता है कि आप सवालात करेंगे। और मुझे ऐसा लग रहा है कि इनकी एनर्जी थोड़ी सी फ्लर्टेशियस है और इसी वजह से आपके कंट्रोल इश्यूज हो रहे हैं। नाउ आई एम गेटिंग कि ये इसीलिए चाह रहे हैं कि आप इन पर कम्प्लीटली ट्रस्ट करें। हो सकता है इन्होंने एक दफ़ा ऑलरेडी आपका ट्रस्ट तोड़ा है और आपने शायद रंगे हाथों पकड़ लिया, आ, या अगर ऐसा नहीं है तो फिर कुछ लोगों ने फील कर लिया, उनकी गट फीलिंग ने बता दिया, या आपके पार्टनर की नेचर में कुछ चेंजेस आने लगे, आ, कुछ जेस्चर्स उनके डिफरेंट होने लगे और आपने महसूस कर लिया कि there is something else in their life जिसमें ये इंटरेस्टेड हैं, कुछ और चल रहा है इनकी ज़िंदगी में। और फिर आपने रिपोर्टिंग शुरू कर दी और आपने इनको मैसेजेस करने लग गए, कॉल्स करने लग गए और आपने कहा कि मुझे आपने बताना है कि आप किस वक्त क्या कर रहे होते हैं। और इसीलिए ये कह रहे हैं कि let go of control issues और मुझ पर ट्रस्ट कीजिए, और आपके लिए मुश्किल हो रहा है इन पर दोबारा ट्रस्ट करना। तो ये टोटली आप पर होगा कि आपने इन्हें एक और चांस देना है या नहीं। और यही वजह है कि वो अभी आपको फेस नहीं कर सकते हैं, आपका रिएक्शन नहीं देख सकते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि उन्होंने गलत किया है, उनकी गलती है। I have never felt this way before. तो ये दो मैसेजेस हमारे पास आ गए। उन्हें ये पता है कि आपके साथ जो उनका रिलेशन है वो सिग्निफिकेंट है, वो डिफरेंट है, वो सबसे अलग है, वो किसी और के साथ नहीं हो सकता है। लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप भी हों और कोई और भी हो। नो, आप ये डिज़र्व नहीं करते हैं। अगर आप हैं तो सिर्फ आप हैं। I am ready to tell you the truth. अभी वो आपको फेस नहीं कर सकते, लेकिन वो रेडी हैं आपको सच बताने के लिए। वो सच आपको बताएंगे, उन्हें बताना पड़ेगा, ऑथेंटिसिटी के साथ आना पड़ेगा। और दे आर टेलिंग यू कि जब वो महसूस करेंगे कि वो आपको कम्प्लीटली सच बता सकते हैं तो फिर ही वो आपकी तरफ आएंगे, क्योंकि उन्होंने ये बोला कि I want to rush in but don't know how. वो आना चाहते हैं, वो रेडी हैं आपको सच बताने के लिए, लेकिन उन्हें समझ नहीं आ रहा कि किस तरह आपको फेस कैसे करेंगे, आपके एक्सप्रेशंस को कैसे देखेंगे, कैसे कैसे हैंडल करेंगे सिचुएशन को। बहुत शर्मिंदगी, एम्बेरसमेंट महसूस करेंगे जब वो आपको सच बता रहे होंगे। तो वो चीज़ें सारी जब आ, आ, एक प्लान बना लेंगे, जब वो अपनी स्ट्रेंथ गैदर कर लेंगे तो फिर वो आपकी तरफ आएंगे। स्ट्रेंथ चाहिए इन्हें बहुत ज़्यादा। I have looked you up online, आपको स्टॉक कर रहे हैं, आपको ऑनलाइन देखते हैं या आपकी स्टोरीज़ भी देखते हैं। Will you marry me? Okay, बिल्कुल शादी करना चाह रहे हैं। I am not ready. हम्म, हो सकता है आपने इनसे बोला कि will you marry me और उन्होंने ये बोला कि I am not ready. मुझे कुछ लोगों के लिए ये सिचुएशन लग रही है। I am not ready for commitment, they are not ready for commitment. मैंने पहले भी बोला था और अब क्लियर ये मैसेज हमारे पास आ गया, कमिटमेंट इश्यूज हैं यहाँ पर। तो अगर ये वापस आपकी ज़िंदगी में आते हैं तो आपने हेल्दी बाउंड्री लगा देनी है। I need to look after my family. Family बहुत इंपॉर्टेंट है। दो कार्ड्स आ गए फैमिली की, एक कन्फर्मेशन आ गई है कि फैमिली इश्यूज हो सकते हैं या फैमिली नहीं चाहती है कि आपसे शादी हो या आपसे कमिटमेंट हो। फैमिली ने किसी और को देखा हुआ है और वो भी उसको देख रहे थे और यही बात आपको जब पता चल गई तो आपके ये पार्टनर, इनका जो सच है वो रिवील हो गया आपके सामने और यही वो धोखा है, डिसेप्शन है जो इन्होंने आपको दी और अब ये बहुत सैड है कि किस तरह आपकी तरफ आए। हम्म, लव इज़ पेन। तो उन्हें ऐसा लगता है कि इस प्यार ने उन्हें तकलीफ़ दी है, पेन है, लेकिन आ, मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद आपकी ये फीलिंग ज़्यादा है कि प्यार ने बहुत तकलीफ़ दी है। क्यों होता है ये प्यार, क्यों हम अपनी फीलिंग्स को क्यों नहीं रोक पाते? हो सकता है आप कभी ये सवाल भी करते हो, लेकिन एनीवेज आपके पार्टनर थोड़े से कंफ्यूज्ड हैं अभी, उन्हें बहुत स्ट्रेंथ चाहिए एम्बेरसमेंट फेस करने के लिए क्योंकि उन्होंने आपके साथ ठीक नहीं किया, स्नीकी बिहेवियर, कुछ यहाँ पर डिसेप्शन है, कुछ हुआ है और वो जो भी हुआ है उसमें आपके पार्टनर बहुत लो हो गए हैं आपकी नज़रों में और उनको नहीं पता कि उन्होंने अब आपको फेस कैसे करना है, लेकिन वो चाहते हैं आपसे कमिटमेंट करना भी, आपकी तरफ आना, आपको सच्चाई बताना, लेकिन कमिटमेंट कर लेना बहुत मुश्किल है उनके लिए। फैमिली का प्रेशर भी हो सकता है और फिर ख़ुद के भी इश्यूज़ हो सकते हैं कि अभी उन्होंने ज़िम्मेदारी नहीं लेनी है रिलेशनशिप की। लेकिन जब ये दोबारा आएंगे और आपसे कहेंगे कि विल यू मैरी मी, तो इसका ये मतलब नहीं कि आपने इनके इन अल्फाज के ऊपर बिल्कुल मेल्ट हो जाना है। नो, आपने अपनी हेल्दी बाउंड्री रखनी है।
अगर आपने येस भी बोलना है तो भी आपको ऑथेंटिसिटी चाहिए। कब कब हो रही है शादी, पूछना है आपने। ये नहीं कि एक जुमला बोलकर और उसके बाद फिर से ये वैसे ही फ्लर्ट एनर्जी में चले जाएं। तो इनको देना पड़ेगा कुछ सबूत अपनी सच्चाई का, फिर ही आपने इनको अपनी ज़िंदगी में एंटर करना है। सिर्फ इनके अल्फाज पर, इनके लफ्ज़ों पर नहीं जाना है, जो मुझे नज़र आया है। तो ये आप लोगों की रीडिंग थी group number three, very interesting. Almost आज की तीनों ही रीडिंग्स सेम थी, तो अगर आप चाहें तो तीनों पाइल्स देख सकते हैं। आई होप आप लोग जो मैनिफेस्ट कर रहे हैं वो ज़रूर हो, और क्यों नहीं होगा। You are worthy of love and you are lovable. मेरी हमेशा आप लोगों के लिए दुआ होती है और मेरी हमेशा ये दुआ होती है कि आप लोगों को मज़ीद किसी धोखे से डिवाइन सोर्स बचा कर रखें, आपकी एनर्जी को बचा कर रखें, क्योंकि आप बेस्ट डिज़र्व करते हैं। आप एक प्योर इंसान हैं, आपकी फीलिंग्स प्योर हैं, आपका लव प्योर है, और फिर जितना ग्रो आपने करने की कोशिश की है इस रिलेशनशिप के ज़रिए, और जितने भी लोग मेरे व्यूअर्स ये वीडियोस देखते हैं, आप लोगों ने जितना ग्रो किया है, जितना बर्दाश्त आपने किया है, और हर दिन आप एक बेहतर इंसान बनने की कोशिश करते हैं, तो आप लोग बहुत खूबसूरत हैं। आप लोग अपनी पावर को समझें, अपनी खूबसूरती को समझें, अपनी प्योरिटी को समझें और लेस के लिए सेटल डाउन ना हो। आई नो ये बहुत पेनफुल होता है किसी से अपने आप को दूर कर लेना जिससे हम बहुत प्यार करते हैं, लेकिन ये अच्छा है उनके लिए भी और आपके लिए भी। इससे आप भी ग्रो करेंगे, आपकी सेल्फ रिस्पेक्ट ख़राब नहीं होगी और आपके पार्टनर को भी ग्रो होने का टाइम मिलेगा, उन्हें अपॉर्चुनिटी मिलेगी कि वो भी ख़ुद को बदलें, वो इस तरह की फ्लर्ट एनर्जी में ना रहें, वो कमिटमेंट का सोचें, वो ऑथेंटिक होकर आएँ, वो सच्चाई के साथ आएँ। तो आप दोनों के लिए बहुत अच्छा होगा ग्रो करने के लिए अगर आप एक दूसरे के लिए हेल्दी बाउंड्रीज़ लगाएं। तो ये टोटली आप पर होगा कि आपने अपनी ज़िंदगी में क्या करना है, लेकिन जो मुझे इन रीडिंग्स से नज़र आता है, मैं चाहती हूँ कि जो लोग मुझे सुन रहे हैं मैं उनके साथ शेयर करूँ, और हो सकता है किसी के लिए ये मैसेज सुनना बहुत इंपॉर्टेंट हो। तो एनीवेज़, आज की ये रीडिंग थी। अगर आपके लिए कुछ भी हेल्पफुल रहा मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा, और अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, आपने इसको सब्सक्राइब करना नहीं भूलना। पसंद आया तो लाइक भी कीजिएगा, शेयर भी कर दीजिएगा। तो yes, I'll see you in my next video. Till then, love you lots. Bye bye.